Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, लास्ट क्लासेस में हम डोमेस्टिक टेरिटरी के कॉन्सेप्ट्स को समझ पाए थे, जिसको हम इकोनॉमिक टेरिटरी भी कहते हैं। और यहाँ पर हमने बहुत अच्छे तरीके से क्लियर किया था कि पॉलिटिकल टेरिटरी एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट है और डोमेस्टिक टेरिटरी या फिर इकोनॉमिक टेरिटरी एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। पॉलिटिकल टेरिटरी में बेसिकली ज्योग्राफिकल बाउंड्री ही काउंट होती है, लेकिन हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी या फिर आप कह लें डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर ये एक उससे वाइडर कॉन्सेप्ट है। हमारे इंडिया के बाहर, हमारे भारत के बाहर भी ऐसे बहुत सारे एरिया है, ऐसे बहुत सारी जगह है जो कि हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट है, और भारत के अंदर भी बहुत सारे ऐसे जगह है जो कि हमारे भारत के अंदर होते हुए भी हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। ऐसा कैसे है? तो जो बच्चे आज फर्स्ट क्लासेस में मेरे साथ में जुड़ रहे हैं, प्लीज़ आप इससे लास्ट क्लास देखिएगा, ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। तो टोटल अगर मैं कुल मिलाकर के आपसे बात करूं तो डोमेस्टिक टेरिटरी बेसिकली एरिया से रिलेटेड है कि जहां पर काम हो रहा है वो एरिया कहां स्टैंड कर रहा है, तो ये एरिया से रिलेटेड है आपका। आज की क्लासेस में हम डिस्कस करेंगे रेजिडेंशियल स्टेटस। तो बच्चे नॉर्मल रेजिडेंस किसे कहते हैं? तो सबसे पहले आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा सिटीजनशिप में और रेजिडेंशियल के स्टेटस के बीच में। सिटीजनशिप, आप जैसे मैंने बोला कि नॉर्मल रेजिडेंशियल, तो आपके मन में कहीं ना कहीं सिटीजनशिप आ गया होगा। तो पहले आप इसको डिफ्रेंशिएट कर लीजिए, क्योंकि जब तक आप जीडीपी को नहीं समझते, जब तक आप डोमेस्टिक टेरिटरी को नहीं समझते हैं तो आप जीडीपी नहीं समझ पाएंगे, और जब तक आप रेजिडेंशियल स्टेटस को नहीं समझते हैं तब तक आप जो है National इनकम को नहीं समझ पाएंगे। और इन दोनों को जब तक आप समझेंगे तभी जाकर के आपको जीडीपी और National इनकम के बीच के डिफरेंस को आप समझ पाएंगे। फिर जाकर के आप एनएफआईए समझ पाएंगे, फिर आपके पास है factor income from abroad, factor income to abroad, ये सारी चीजें आपके धीरे धीरे यहीं से ही आगे बढ़ती चली जाएंगी। तो आइए आज की क्लास में स्टार्ट करते हैं हम नॉर्मल रेजिडेंस। बच्चे सिटीजनशिप एक अलग कॉन्सेप्ट है और रेजिडेंशियल स्टेटस एक अलग कॉन्सेप्ट है। मैं एक एग्जांपल से क्लियर करता हूं। देखिए, जो तिब्बत के लोग हैं आ, और खासकर वो आ, चाइना के कुछ एरिया जहां पे आ, जहां से कुछ लोगों को चाइना में प्रताड़ित किया गया था, वहां से कुछ लोग चाइना से आ, भारत में आए और यहां पर शरण ली, और भारत सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको जगह दी एक इंसानियत के नाते, और उनको रहने की व्यवस्था उनके लिए की, और वो अपने व्यवसाय का इंतजाम कर पाए तो उनके लिए एक पर्टिकुलर स्पेस भी प्रोवाइड करवाया, उनके लिए एक मार्केट भी खोल के दी जहां पर वो बिजनेस कर सकते हैं। वो मार्केट आज दिल्ली में भी देखा जाता है, मोनेस्ट्री नाम से जाना जाता है, मोनेस्ट्री कहते हैं उसको।
तो ये मोनेस्ट्री के जो लोग हैं जो यहाँ पर अपना काम कर रहे हैं, लेकिन समझिएगा ये काफ़ी सालों से यहीं पर कमा रहे हैं, यहीं पे खा रहे हैं। कहने का मतलब है अर्न यहीं कर रहे हैं और एक्सपेंस भी यहीं कर रहे हैं। सारी इकोनॉमी एक्टिविटी इनकी इसी कंट्री के अंदर है सालों से। इकोनॉमी एक्टिविटी का फोकस यही कंट्री है। तो इसकी वजह से ये जो मोनेस्ट्री के लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं, ये इंडिया के रेजिडेंट्स हो गए। ये चाइना से उठ करके भले ही आए आए हों, लेकिन ये हमारे रेजिडेंट्स है, क्योंकि हमारे यहाँ पर एक साल से ऊपर समय से ये रह रहे हैं और कमा यहीं रहे हैं और खा यहीं रहे हैं, मतलब इनकम यहीं कर रहे हैं और एक्सपेंस भी ये यहीं कर रहे हैं। तो इकोनॉमी एक्टिविटी का सेंटर इनका ये कंट्री बना हुआ है एक साल से ऊपर तक, इसलिए इनको हम अपना रेजिडेंशियल कहेंगे। लेकिन ये हमारे सिटीजन नहीं है। अब बोलोगे सर सिटीजन क्या होता है फिर? देखिए ये लोग वोट नहीं दे सकते हैं कि वोट देकर के गवर्नमेंट का चुनाव करें, नहीं, ये वो काम नहीं कर सकते हैं, इनको अलाउ नहीं है, परमिट नहीं है, और किसी भी बाहर के ऐसे लोगों को परमिशन नहीं दी जाती है। ऐसे तो बाहर के बहुत सारे लोग आ जाएँगे और अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग पॉलिटिशियन को ले आएँगे और उससे पूरे नेशन का जो है वो डेमोग्राफिक और हर तरीके के जो है सिचुएशन को वो चेंज कर सकते हैं। इसलिए बाहरी लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं है, तो इनको वोट देने का राइट नहीं है। दूसरा, ये अगर यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस बड़े पोस्ट पे जाएँगे तो इनको ये राइट नहीं है। ये आर्मी के अंदर बड़े पोस्ट पे नहीं जा सकते हैं, आर्मी में नहीं जा सकते हैं, उसका राइट नहीं है, क्योंकि ये हमारे नेशन की सिक्योरिटी से रिलेटेड मुद्दा है, तो यहाँ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। लेकिन जैसे आप लोग हैं, आपका बर्थ भारत में हुआ, आप वोट भी देते हैं, आप आईएएस, आईपीएस भी बन सकते हैं, आप पॉलिटिशियन भी बन सकते हैं, आप prime minister, president of India भी आप बन सकते हैं, क्योंकि आप एक सिटीजन हैं। तो जो सिटीजन होता है वो वोट दे सकता है, वो गवर्नमेंट के किसी भी वो पोस्ट पे वो अपॉइंट हो सकता है, इसे सिटीजनशिप कहते हैं। हाँ, जो आप सिटीजनशिप होने के साथ साथ में आपके पास में रेजिडेंशियल स्टेटस भी है, क्योंकि आप भी कमा यहीं रहे हैं, अर्न यहीं कर रहे हैं, एक्सपेंस यहाँ पे कर रहे हैं, तो आपके पास दोनों ही चीजें हैं, आप सिटीजनशिप भी है और आप रेजिडेंशियल स्टेटस भी आपके पास में है। लेकिन उन तिब्बती लोगों के पास में या फिर चाइना से जो आए हुए लोग हैं उनके पास में सिर्फ रेजिडेंशियल स्टेटस है भारत का, लेकिन उनके पास में सिटीजनशिप नहीं है। सिटीजनशिप दो तरीके से बन पाते हैं, या तो आपका यहाँ पर भारत में या किसी भी कंट्री का सिटीजनशिप चाहिए तो दो तरीके होते हैं, या तो आपको उस कंट्री के अंदर आपका बर्थ होना चाहिए, पहली कंडीशन ये है, एंड सेकंड कंडीशन ये है कि आपको लॉ अलाउ करे, आपने अप्लाई किया हुआ हो और अप्लाई करने के बाद सारे टर्म्स एंड कंडीशन को देखते हुए लॉ आपको जो है अलाउ करे कि आप हमारे सिटीजन हो गए हैं, तब डॉक्यूमेंट पे आपको जो है सिटीजनशिप मानने के बाद ही आपको सारे राइट आपको मिल जाते हैं जो कि बाकी हम मुझे और आपको है। तो आपको समझ में आया कि रेजिडेंशियल स्टेटस एंड सिटीजनशिप दो अलग कॉन्सेप्ट है। तो आप इस बात को समझिएगा, डोमेस्टिक टेरिटरी बेसिकली एक एरिया से रिलेटेड था कि जो वर्क हो रहा है वो किस एरिया में हो रहा है।
उस एरिया में हमारे पर्सन, हमारे goods and services freely move कर पा रहे हैं, तो वो एरिया मेरा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है, चाहे वो इंडिया में हो चाहे वो इंडिया के बाहर का एरिया हो। क्लियर है? और वो एरिया जिसके अंदर हमारे goods, person, services freely move नहीं कर सकते वो एरिया हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है, चाहे वो एरिया इवन इंडिया में ही क्यों ना हो। लाइक रशियन एम्बेसी दिल्ली में है, आप उस पर जा नहीं सकते हो, आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, कोई गुड्स एंड सर्विसेज आप उसके अंदर भेज नहीं सकते हो। तो वो जो एम्बेसी है वो इंडिया में होने के बाद भी हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। तो आपको समझना होगा कि डोमेस्टिक टेरिटरी बेसिकली क्या है, एक इकोनॉमिक टेरिटरी है जो बेसिकली एरिया से आपको उसको मेजर कर सकते हैं। वो एरिया जहां हमारे goods and services freely move कर सकते हैं वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है, चाहे वो इंडिया हो चाहे इंडिया के बाहर हो। और वो एरिया जो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर फ्रीली, जो जिस एरिया में हमारे गुड्स एंड सर्विसेज और पर्सन मूव नहीं कर सकते, वो एरिया हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। तो बेसिकली एरिया का कॉन्सेप्ट है डोमेस्टिक टेरिटरी में। लेकिन रेजिडेंशियल स्टेटस में पर्सन का ऊपर क्वेश्चन है कि कौन सा पर्सन हमारा रेजिडेंशियल है या हमारा रेजिडेंस नहीं है। तो सिटीजनशिप अलग छोड़ते हैं, इस टॉपिक में आपका सिटीजनशिप का कोई रोल ही नहीं है National इनकम के अंदर। तो हम आगे बढ़ते हैं, हम यहाँ पर रेजिडेंशियल स्टेटस की बात करते हैं। एक अब आप मुझे एक बात बताएंगे रेजिडेंशियल स्टेटस के लिए क्या कंडीशन है? अगर इंडिया को किसी को, इंडिया का रेजिडेंशियल स्टेटस किसी को चाहिए, उसके लिए वो इंडिया में एक साल या उससे ऊपर समय तक रहेगा, अर्न नहीं करेगा, एक्सपेंस नहीं करेगा, तब उसको इंडिया का रेजिडेंशियल स्टेटस मिल जाएगा। क्लियर है? लेकिन कुछ एक्सेप्शंस हैं जिस सिचुएशन में वो इंडिया का रेजिडेंशियल नहीं बन सकता है, इवन वो एक साल से अब रह ले तब भी। वो कौन से केसेस है? अब मान लो कोई एम्बेसडर है, मतलब कि कोई ऑफिशियल्स है रेस्ट ऑफ वर्ल्ड के या रशिया या यूएस के कोई ऑफिशियल्स ऑफिसर्स हैं इंडिया में आए हैं, वो उस गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जब किसी गवर्नमेंट के तरफ से कोई आता है तो वो चाहे एक साल रह ले या एक दस साल रह ले, वो कभी भी हमारे कंट्री का रेजिडेंशियल स्टेटस नहीं पा पाएगा। वो जिस कंट्री का, वो उसी कंट्री का सिटीजन है, उसी कंट्री का वो रेजिडेंशियल स्टेटस है। इसी तरीके से इंडिया का कोई पर्सन आप हैं, आप मान लीजिए M E A C G L में आपका सिलेक्शन होता है, आप मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में, और आप जो है दो साल तक आप जो है यूएसए में आप रहते हैं, तो आप यहाँ के ऑफिशियल्स हैं, यहाँ से भेजे गए हैं आप गवर्नमेंट के थ्रू, तो वहां पे कितने भी साल आप स्पेंड कर लेंगे, आप रेजिडेंशियल इंडिया के ही रहेंगे और सिटीजन तो आप इंडिया के हैं ही। तो इस कुछ एक्सेप्शन है जिस केस में कि आप एक साल से ऊपर कोई यहाँ पे रह ले या फिर आप कहीं रह लो, आप, आपको रेजिडेंशियल स्टेटस नहीं मिलेगा अगर आप किसी गवर्नमेंट के भेजे हुए हैं या फिर आप आर्म्ड फोर्सेस हैं, जैसे कि यूएसए की आर्म्ड फोर्स कितने सालों से अफगानिस्तान में फाइट कर रही थी, तो वो अफगानिस्तान के आ, ना तो सिटीजन बने और ना ही उनको रेजिडेंशियल स्टेटस मिला, वो अपने ही रिलेटेड कंट्री से ही वो रेजिडेंशियल स्टेटस भी पा रहे थे और उनको सिटीजनशिप भी मिला हुआ था। क्योंकि इसके पीछे लॉजिक भी यही है क्योंकि उनका इनकम कहाँ से आ रहा है। अगर इंडिया में कोई यूएस का एम्बेसडर अब यहाँ पे जॉब कर रहा है तो उसके इनकम का सोर्स इंडिया नहीं है, इनकम का सोर्स तो यूएस से उसको सैलरी आ रही है।
दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए ना, इनकम भी यहाँ जनरेट करे, एक्सपेंस भी यहाँ करे, तभी तो वो जाकर के हमारा रेजिडेंशियल स्टेटस पाएगा। दोनों ही चीज़ें फुलफिल होनी चाहिए। आप एक्सपेंस तो कर रहे हो बट आप इनकम कहीं और से हो रहा है, इनकम तो कर रहे हो लेकिन आप एक्सपेंस कहीं और कर रहे हो, इन दोनों सिचुएशन में आप यहाँ का रेजिडेंशियल स्टेटस नहीं पा पाओगे। मेरी बात समझ रहे हैं आप? क्लियर है? आप चलिए स्कूल की तरफ से अभी आप एमबीए करने के लिए चले जाएं, आप एक साल से अब रह लें एज अ स्टूडेंट, तो आप क्या वहां के रेजिडेंशियल पा जाएंगे? नहीं, आप वहां पे अर्न नहीं कर रहे हो। क्लियर है? आप अमेरिका चले गए, यूएसए चले गए, आप एक ही बात है, आप वहां गए और वहां पर आप एमबीए अपना आगे कंटिन्यू कर रहे हो, आप ऑस्ट्रेलिया से अपना एमबीए कर रहे हो या फिर आप नीट कर रहे हो, तो वहां पर आपके पास में नी-, नीट क्रैक कर करके तो खैर इंडिया में आप लगेंगे, या फिर आप एम, अ, एमबीबीएस कर रहे हो, तो इन दोनों ही सिचुएशन में आप एज अ स्टूडेंट गए हैं वहां पर, आप पांच साल भी रुक सकते हैं, चार साल भी रुक सकते हैं, बट आप वहां के रेजिडेंशियल नहीं होंगे, इंडिया के रेजिडेंशियल रहेंगे। क्यों? क्योंकि वहां पर आप अर्न नहीं कर रहे हो, आप एज अ स्टूडेंट गए, भले ही एक्सपेंस कर रहे हो, दोनों ही कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। क्लियर है बच्चे, समझ पाए? क्रू मेंबर, बिल्कुल क्रू मेंबर जो है या फिर हमारे जो नेवी हैं, ये जब जाते हैं तो सालों साल के लिए कई बार बाहर इनको रहना पड़ता है, दूसरे कंट्री में रहना पड़ता है, तो ये हमारे कंट्री के रेजिडेंशियल रहेंगे, हमारे ही सिटीजन रहेंगे, उस कंट्री के जो है रेजिडेंशियल स्टेटस नहीं पा पाएंगे। ये क्लियर है बच्चे, ये समझ में आया आपको? तो ये वही बात कह रहा है कि explain the concept of the normal residents. Normal residents of a country refer to a individual और an institutions who ordinary resides in the country and whose center of economic interest, economic interest means earn करना और expense करना, also lies in that country. Normal residents include the both indi-, uh, in individuals and institute. या कोई इंस्टीट्यूशंस भी ऐसा है जहां पे स्टैब्लिश हो गया साल भर से ऊपर तक दोनों काम वो कर रहा है, तो वो भी हमारा रेजिडेंशियल स्टेटस पालेगा। Centre of economic interest implies the two things. अब देखिए इकोनॉमिक इंटरेस्ट क्या होता है, दो चीजें होती हैं, एक तो अर्न करना, दूसरा एक्सपेंस करना। The residential rev is located within the domestic territory and the the residents carry out the basic economic activities of the earning and spending from that location. जिस डोमेस्टिक टेरिटरी में वो रह रहा है वहीं पर वो अर्न करके वहीं एक्सपेंस कर रहा कर रहा है, तो वो उस डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर ही वो उसका रेजिडेंशियल स्टेटस पालेगा। Following are not included under the category of the normal residents. कुछ चीजें नहीं कैटेगरी आ सकती हैं। फॉरेन टूरिस्ट एंड विजिटर। अब यूके का, यूएसए का, चाइना का कोई विजिटर है, टूरिस्ट है, इंडिया में आया, आपने लाल किला में पकड़ करके उसको बिठा दिया कि आप हमारे रेजिडेंशियल हो, ऐसा नहीं होगा। वो आया तो वो कितने दिन रहेगा? वो एक महीने, दो महीने, डेढ़ महीने, फिर वापस चला जाएगा। इसके लिए कंडीशन है ना, एक वन ईयर से अब होना चाहिए ना वो, तो कोई टूरिस्ट वन ईयर तक नहीं रहता है।
और यहाँ पे कोई टूरिस्ट आता है तो अर्न भी नहीं करता, हाँ एक्सपेंस जरूर करता है। तो रेजिडेंशियल स्टेटस के लिए दो कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, अर्न करेगा, एक्सपेंस करेगा और मोर देन वन ईयर तक ऐसा कर रहेगा जिस कंट्री में, वो उस कंट्री का रेजिडेंशियल स्टेटस पालेगा। लेकिन कुछ एक्सेप्शन बता दिया मैंने कि गवर्नमेंट का कोई ऑफिशियल नहीं होना चाहिए, कोई स्टूडेंट्स नहीं होना चाहिए, क्रू मेंबर नहीं होनी चाहिए, आर्म फोर्सेस नहीं होनी चाहिए, फॉरेन स्टाफ और ऑफ एम्बेसीज, मतलब जो फॉरेन स्टाफ है या फिर जो उनके ऑफिशियल्स हैं या फिर जो डिप्लोमेट्स हैं, डिप्लोमेट्स एंड मेंबर्स हैं, वो कभी भी, वो हमेशा ऑलरेडी अपने ही कंट्री के रेजिडेंशियल और सिटीजन रहेंगे, चाहे किसी भी कंट्री में कितना भी टाइम वो स्पेंड कर लें। इसके पीछे लॉजिकल रीजन अगर आप बोलोगे ऐसा क्यों होता है, क्योंकि उसकी इनकम उस कंट्री से नहीं आती है, वो अपने ही कंट्री से उसको सैलरी मिलती है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, अब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में क्या क्या आता है, जैसे यूएनओ हो गया, डब्ल्यू एच ओ हो गया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसके ऑफिसेज, इसके हेडक्वार्टर कहीं होता है, ऑफिसेज रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में होते हैं। अब वहाँ पे वो पाँच साल भी रहते हैं, दस साल, बीस साल, पच्चीस साल, वो बहुत समय से भी हैं, वो एम्प्लॉय भी काफ़ी एक साल से ज़्यादा समय तक काम भी कर रहे होते हैं। तो ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ये जो पूरे वर्ल्ड को लेकर के और एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसके ऑफिसेस रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में हर जगह होते हैं, इंडिया में भी इसके ऑफिसेस हैं और एक साल से ऊपर से हैं, एम्प्लॉय भी काफ़ी समय से काम कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ये यहाँ के रेजिडेंशियल स्टेटस नहीं इनको मिल पाएगा, क्योंकि इनका इनकम का सोर्स इंडिया नहीं है, इनको इनकम अपने रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशन है उससे इनको मिल रहा है, भले एक्सपेंस वो यहाँ कर रहे हैं। तो ये हमारा क्या था, रेजिडेंशियल स्टेटस। अब एम्प्लॉयज ऑफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, अब जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन मैं बता दें इसके एम्प्लॉय भी नहीं होते हैं। Crew member of foreign border workers, जो बॉर्डर पे काम करते हैं ऐसे एम्प्लॉय, और वो उस बॉर्डर पे काम करते हुए उसको जैसे कि दस साल लग जाए, बीस साल लग जाए, तो वो जैसे कि मान लीजिए कि चाइना कोई पाकिस्तान के लिए हाईवे बना रही है, तो चाइना के वर्कर अब पाकिस्तान के अंदर आकर के काम कर रही है, तो कितने साल भी काम कर ले वो अपने कंट्री चाइना के ही वो रेजिडेंशियल स्टेटस में रहेंगे और उन्हीं का सिटीजन रहेंगे, पाकिस्तान के नहीं बन जाएंगे। क्लियर है? इंडिया के कंस्ट्रक्शन काम में कोई आगे तो वो अपने कंट्री से ही रिलेटेड रहेंगे, तो ये उनको सैलरी वहीं से मिल रही होगी, बॉर्डर वर्कर्स। अब आपको टेस्ट योर सेल्फ करना है, आपको identify the following as a normal residential of India है या नहीं है। Indian officials working in the Indian embassies in USA, भाई साहब इंडियन ऑफिशियल्स है और जाहिर सी बात है फिर इंडियन एम्बेसीज में ही काम करेगा, लेकिन वो इंडिया के एम्बेसीज कहाँ होंगी, इंडिया में तो नहीं होगी ना, यूएसए में है। तो ये क्या, ये ऑफिशियल्स क्या इंडिया के रेजिडेंशियल है, क्योंकि ये तो ऑफिस यूएसए में काम कर रहे हैं, क्या ये हमारे रेजिडेंशियल होंगे, क्या हमारे निवासी होंगे? बिल्कुल इंडिया के ये रेजिडेंशियल स्टेटस है, क्योंकि ये यहाँ के ऑफिशियल्स हैं, भले ही इंडिया के बाहर रह रहे हो, भले ही वो एक साल से ऊपर समय तक वहां पर रह लें, वो हमारे ही रेजिडेंशियल स्टेटस में रहेंगे, हमारे ही सिटीजन रहेंगे।
A Japanese tourist who stays in India more than, uh, more two month, तो दो महीने से ज़्यादा रह रहा है और टूरिस्ट है, तो वो हमारा रेजिडेंशियल इंडिया का, आपको इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बताना है वो हमारे इंडिया का है या नहीं, हमारे इंडिया का रेजिडेंशियल स्टेटस उसको नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि वन ईयर का इसका टर्म्स कंडीशन है और अर्निंग है, वो टूरिस्ट है, वो अर्निंग कर रहा है यहाँ पर। Indians going to Pakistan for watching the cricket match, आप पाकिस्तान गए क्रिकेट मैच देखने के लिए, तो क्या आप इंडिया के रेजिडेंशियल स्टेटस है आपके पास में? हाँ, आप अभी भी इंडिया के रेजिडेंशियल स्टेटस के अंदर आओगे, क्योंकि आप मैच देख करके फिर आ जाओगे, कोई एक साल से ऊपर तो आप वहाँ ठहरने वाले हो नहीं अगर आप किडनैप नहीं हुए तो। क्लियर है बच्चे? Indians working in the UNA offices located in America for less than one year. हाँ, आपने एक साल से ऊपर काम करते हैं ना, तो फिर आप वहीं के आप, आप रेजिडेंशियल बन जाते हैं। एक साल से कम काम किया ना आपने, वापस इंडिया आ गए, तो आप इंडिया के रेजिडेंशियल स्टेटस आपको मिलेगा। Indian employees working in W H O located in India, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, इंडिया के अंदर लोकेटेड है और आप इंडिया, आप लेकिन आप कहाँ काम कर रहे हो? Indian employees working in W H O, ये डब्ल्यू एच ओ में आप जो काम कर रहे हो, यहाँ पर आपकी जो इनकम है, इनकम का सोर्स इंडिया नहीं है, इनकम का सोर्स कहीं और से आपको इनकम आ रहा है, तो आप हमारे इंडिया में रहने के बावजूद भी आप हमारे रेजिडेंशियल के स्टेटस आपको नहीं मिलेगा। Foreign tourist visiting Indian for the month to see the Taj Mahal, तो ये फॉरेन टूरिस्ट हमारा रेजिडेंशियल स्टेटस नहीं मिल पाएगा। क्लियर है बच्चे? सिटीजनशिप एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट होता है बच्चे। It is the basically a legal concept based on the place of birth of the person और some legal provision allowing a person to become a citizen. तो या तो आपका जन्म हुआ हो या फिर आपको लीगल जो है उसके थ्रू आपको अलाउ किया गया कि आप सिटीजन हो, तभी सिटीजन बन सकते हैं। When a person is a born in India, a person born outside India applies for the citizenship and Indian law allows him to become a Indian citizen, तब वो सिटीजन बन सकता है यहाँ का। क्लियर है बच्चे? हाँ जी, देखिए जरा अब और, ये तो रेजिडेंशियल स्टेटस आ गया आपके, इतना काफी सफिशिएंट है इतना तो। कॉन्सेप्ट ऑफ डोमेस्टिक टेरिटरी भी क्लियर है बच्चे, लास्ट क्लास में पढ़ लिया था ना मैं। अब एक बात समझिएगा, डोमेस्टिक टेरिटरी क्या है? मैं बात करता हूं जीडीपी की। जीडीपी, जीडीपी बेसिकली इसका जो स्टैंड फॉर है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट।
जिसको हम बोलेंगे G D P. Basically GDP क्या कहता है कि जो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी पे, हमारे जो डोमेस्टिक टेरिटरी है, जो भी डोमेस्टिक टेरिटरी है, income generate on domestic territory, G income earn on domestic territory. इस बात को समझिएगा, हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी पे जो भी इनकम जनरेट होगी वो जीडीपी होगी। कौन अर्न कर रहा है उससे कोई लेना देना नहीं है, कहाँ अर्न हो रहा है उससे लेना देना है। जीडीपी ये कहता है। जीडीपी कहता है कि हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में कोई भी इनकम क्रिएट हो गई, अब किसने करी नहीं करी उससे कोई लेना देना नहीं है। डोमेस्टिक टेरिटरी में हुई है ना, तो इसको ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोलेंगे। तो एक फाइनेंशियल ईयर में means first April to thirty first March, इस वन ईयर के टाइम पीरियड में जो भी first April to thirty first March, इस फाइनेंशियल ईयर के टाइम पीरियड में हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी पे जो भी इनकम जनरेट होगी वो सबका सम हमारा क्या होता है, जीडीपी होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है। तो इसका मतलब तो ये हो गया कि कोई अगर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट मैच हुआ और ऑस्ट्रेलियन प्लेयर इंडिया में आए और उनको मैन ऑफ द मैच मिला, तो वो हमारे तो डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है ना, जो हमारा जो ग्राउंड है, तो उसको मिला तो हम तो उसकी इनकम को लेके बैठ जाएंगे, भैया ये तो भैया हमारा जो है डोमेस्टिक टेरिटरी पे इनकम जनरेट कौन अर्न कर रहा है, इससे मतलब ही नहीं जीडीपी को, जीडीपी को कहाँ हो रहा है इससे मतलब है बस। तो ये तो कहेगा भैया ये तो हमारा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट हो गया, ये तो हमारी इनकम होगी भाई, क्योंकि हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी पे अर्न हुआ है, ये क्रिकेट ग्राउंड हमारा है। तो हाँ बिल्कुल यस, जीडीपी उसको इंक्लूड कर लेगी। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? एक अमेरिका से डॉक्टर आया, ट्रीटमेंट करता है हॉस्पिटल में, अपनी पेमेंट लेता है, वापस अमेरिका चला जाता है, तो हॉस्पिटल तो इंडिया के टेरिटरी के अंदर आया, तो उस डॉक्टर भले वो चला गया बाहर, अब उस देश में उसका कोई लेना देना नहीं है, ना तो वह कुछ एक्सपेंस कर रहा है ना कुछ कंज्यूम कर रहा है वो, लेकिन जीडीपी उसको अपने अंदर लेके बैठ गई है कि भाई हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में इनकम जनरेट हुई है तो हमारे जीडीपी का पार्ट है। क्योंकि जीडीपी का कंसेप्ट ही है कि डोमेस्टिक टेरिटरी में एक फाइनेंशियल में जो भी इनकम जनरेट होगी डोमेस्टिक टेरिटरी पर, वो सारा का सारा जीडीपी कहलाता है। पर आपको पता है कि एक डोमेस्टिक टेरिटरी में इनकम तो बाहर के लोग भी जनरेट कर सकते हैं और फिर वो बाहर लेके चले भी जाते हैं, तो फिर क्यों हमें अपने इनकम में उसको काउंट करके कैलकुलेट कर करके हम क्यों बैठे उसकी इनकम को, वो, वो हमारी इनकम है ही नहीं। क्लियर है बच्चे? और मान लो कि एक हमारा डॉक्टर है और वो बाहर यूएसए में किसी हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट करा, उसने वो पेमेंट ली और इंडिया में आ गया वापस। आज गया दो चार पाँच दिन दस दिन में वापस इंडिया आ गया, उसको उसकी इनकम को हम बोलेंगे क्या ये हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। जीडीपी बोलेगा हम आपकी इनकम को नहीं रखेंगे अपने पास में, क्योंकि आपने हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी पे अर्न नहीं किया है, आपने तो दूसरे कंट्री में अर्न किया, वो, वो पर्टिकुलर एरिया भी हमारे, वो तो हॉस्पिटल बाहर का था, वो हमारे पर्टिकुलर डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है नहीं, तो आपकी इनकम जनरेट हम नहीं करेंगे। हालाँकि वो पैसा लेके भारत में आया, भारत में इंडिया में कंजम्पशन कर रहा है, इंडिया में यूज हो रहा है वो पैसा, पर फिर भी जीडीपी उसको लेके लेने को तैयार नहीं है। क्यों? क्योंकि जीडीपी सिर्फ और सिर्फ अपने डोमेस्टिक टेरिटरी पर, चाहे वो इंडियन हो चाहे वो फॉरनर हो, कोई भी हो, जिसने भी इनकम जनरेट हुई है उसको लेगा। डोमेस्टिक टेरिटरी जो नहीं है उस पर चाहे किसी ने भी इनकम जनरेट करी है उसको नहीं लेगा। तो ये जीडीपी कंसेप्ट होता है। क्लियर है? और एक होता है बच्चे National income, NDP, GNP बोलेंगे इसको, जीएनपी। एक होता है ग्रॉस National प्रोडक्ट, इसको हम बोलते हैं जीएनपी। ये क्या कहता है? इनकम अर्न बाय, ये कहता है इनकम अर्न बाय रेजिडेंस। इसका मतलब कहाँ इनकम अर्न हो रहा है उससे नहीं है, इसका मतलब क्या है, इनकम कौन अर्न कर रहा है। तो अगर हमारे रेजिडेंशियल, अगर हमारा कोई रेजिडेंट्स है उसने इनकम अर्न करी है एक, एक फाइनेंशियल ईयर में, जितने भी हमारे रेजिडेंट्स है, ये इसका मतलब पर्सन से है, इसका मतलब क्या है, एरिया से है। बेसिकली ये किससे रिलेट करता है, ये एरिया से रिलेट करता है।
और ये किससे रिलेट करता है? ये पर्सन से रिलेट करता है। बात समझ में आया? तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट क्या कहता है कि एक फाइनेंशियल ईयर में जो हमारे रेजिडेंट्स हैं, अब रेजिडेंट्स तो हमारे सिटीजन भी हो सकते हैं और जो हमारे सिटीजन नहीं है वो भी हो सकते हैं। जैसे मैंने अभी तिब्बतियों का कुछ एग्जाम्पल लिया, तो एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो हमारे रेजिडेंट्स हैं उन रेजिडेंट्स की सभी इनकम का सम कर दोगे तो वो हमारा ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट हो जाएगा, जीएनपी हो जाएगा। तो जीएनपी ज़्यादा बेटर है। क्यों? क्योंकि जीएनपी के अंदर क्या होता है, लाइक एक ऑस्ट्रेलियन प्लेयर आया इंडिया में, मैन ऑफ the match मिलता है, तो जीएनपी उसको नहीं लेगा क्योंकि वो हमारा रेजिडेंस है नहीं, वो चला जाएगा। अभी अमेरिका डॉक्टर आया, उसने इनकम जनरेट करी, भले हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी, इसका तो हमारे टेरिटरी से कोई लेना देना है नहीं जीएनपी का, इसका तो पर्सन से ले, लेना देना है, नहीं करेगा। इंडियन डॉक्टर बाहर गया, ट्रीटमेंट करके बाहर वापस इंडिया में आया, तो वहाँ, वहाँ का रेजिडेंशियल तो नहीं है ना, वो वापस आता होगा एक साल से पहले पहले, तो वो हमारा रेजिडेंशियल है, यहीं पे खर्च करेगा, तो उसको अपनी इनकम में शामिल करेगा। तो बेस्ट पार्ट क्या है, जीडीपी ज़्यादा बेटर है या फिर जीएनपी ज़्यादा बेटर है? जीएनपी ज़्यादा बेटर है, क्योंकि जीडीपी में आप बोलेंगे सर कुछ चीज़ें ठीक कर दो, क्या ठीक करने की जरूरत है जीडीपी में? तो जीडीपी में आप बोलोगे सर एक काम कर दो आप, बस सारा काम बन जाएगा, इसमें कुछ गलतियां हैं। क्या? आ, फैक्टर इनकम टू एब्रोड, जो बाहर पैसा जा रहा है, फैक्टर का मतलब आपको पता ही है क्या होता है। फैक्टर मतलब अगर कोई काम कर रहा है या फिर किसी ने प्रॉफिट अर्न करा या किसी ने बिजनेस स्टार्ट करा या किसी ने कैपिटल लगाया, तो जो इसके बदले में जो पेमेंट मिल रहा है फैक्टर पेमेंट, तो फैक्टर पेमेंट जो एब्रोड चला जाएगा उसको जीडीपी में क्यों लेके बैठे हैं आप, उसको हटाओ ना। फैक्टर पेमेंट टू एब्रोड, जो पैसा एब्रोड जा रहा है उसको हम जीडीपी में क्यों लेके बैठे हैं? ऑस्ट्रेलियन प्लेयर का पैसा क्यों लेके बैठे हैं? एक अमेरिका के डॉक्टर का पैसा लेके क्यों बैठे हैं? ये ब-, बाहर जा रहा है पैसा, इसको हटाओ यहाँ से जीडीपी में, जीडीपी में कोई जगह बनती नहीं इसकी, इसको निकालो यहाँ से। मैं ठीक है जी। और सर जो पैसा बाहर से इंडिया में आ रहा है, तो क्योंकि हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में है, अर्न हुआ नहीं था, तो जीडीपी उसको लेके नहीं बैठा, बट होना चाहिए ना, क्योंकि वो पैसा हमारे भारत में आ रहा है। तो फैक्टर इनकम फ्रॉम एब्रोड, ये जीडीपी के अंदर कुछ चीजें करने की रिक्वायरमेंट है, तो बिल्कुल सही, अगर आप ऐसा कर देते हैं तो ये फिर हमारे पास में क्या हो गया कि वो पैसा जो कि फॉरेन में गया विदेशियों के द्वारा, वो जीडीपी लेके बैठा था, निकाल लिया। वो पैसा जो कि हमारे रेजिडेंशियल का था, जो कि जीडीपी शामिल नहीं कर रहा था क्योंकि बाहर आना हुआ था, उसको हमने वापस रख लिया। तो बेसिकली हमारे रेजिडेंशियल की ही इनकम तो बची है, बाहर वालों की इनकम माइनस कर दी। क्लियर है बच्चे? तो हमारे रेजिडेंशियल की इनकम बची तो इसी को हम बोलेंगे क्या, जी एन पी। क्लियर है बच्चे? तो समझ में आया आपको ये कुछ चीजें? तो आपको क्या समझ में आया? अब आप कह सकते हो सर एक काम करिए, ये हिसाब कुछ और भी थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए मुझे आपको दस रुपये देने हैं और मुझे आपसे आठ रुपये लेने हैं, तो मैं दस दूँ और आठ लूँ, उससे बेटर क्या है? मुझे दस देने हैं और मुझे आपसे आठ लेने हैं, तो मैं आपको दो रुपये दे देता हूँ, हिसाब सेटलमेंट हो जाएगा, है ना? तो इसी तरीके से आप एक काम करिए, फैक्टर इनकम फ्रॉम एब्रोड जो कि वहाँ से भारत में आए हैं, और factor income to abroad, factor income to abroad, इसको आप माइनस कर दीजिए। मान लीजिए कि दस वहाँ से आए हैं, आठ वहाँ गए, तो दो रुपए ही हमारे पास में रह गए हैं। क्लियर है बच्चे? तो इसको माइनस कर दीजिएगा। तो माइनस कर देने से जो बचेगा हमारे पास में वो क्या बचेगा, वो net factor income from abroad, मतलब net N factor F income I from F abroad, N F I A F A इसको बोलते हैं। क्लियर है बच्चे? नेट वर्ड का मतलब ये हो गया कि आपने एडजस्टमेंट कर दी है, जो आना था जो उसको जाना था उसमें से आपने माइनस कर दिया है। क्लियर है बच्चे? इसको हम क्या बोलेंगे, एन एफ आई ए बोलेंगे। क्लियर है? अब आपके पास में एन एफ आई ए अगर पॉजिटिव है आया तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो है सर, मतलब कि आपके पास में पैसा ऐड होगा। अगर ये आपका नेगेटिव आया तो इसका मतलब क्या है बच्चे कि आपके पास में फैक्टर इनकम फ्रॉम एब्रोड और minus factor income to abroad, तो जितना हमारे पास में आया उससे ज़्यादा हमने हमारे से यहाँ से गया है, तो हमें बाहर पैसा कुछ हमारा चला गया है। जीडीपी ज़्यादा लेके बैठा है जबकि बाहर पैसा हमारा कुछ गया है। और ये पॉजिटिव आ जाए एन एफ आई ए तो इसका मतलब जीडीपी जितना लेके बैठा है और पैसे हमें भी लेने हैं, क्योंकि जितने देने थे और प्लस में हमें लेने थे वो लेने वाले ज़्यादा हैं। तो नेगेटिव का मतलब क्या है कि हमें पैसे बाहर जाने हैं। लेकिन अगर एक ऐसा वर्ड आए, <laughs> ये एक अलग चीज़ है, नेट, ये फ्रॉम वाला कॉन्सेप्ट था, एक एक वर्ड में बहुत क्लैरिटी रखना है आपको, और ये टू का कॉन्सेप्ट है। अगर ऐसा लिखा रहे Net factor income to abroad, और ये पॉजिटिव है, इसका मतलब बेसिकली क्या है कि आपको पैसे देने हैं, टू एब्रोड पैसे जा रहा है, net factor income to abroad 10 crore, तो इसका मतलब क्या हुआ, 10 करोड़ हमें वहाँ देना है, तो जीडीपी में से हमें जो जीडीपी बता रहा है वो ज्यादा है, हमें बेसिकली बस देना है इसमें से, तो माइनस करने की नीड है, ठीक है। और अगर net factor income to abroad जा रहा है और वो नेगेटिव फिगर में है, तो मतलब विदेशियों को हमें माइनस में देना है, तो मतलब कहीं मिलाकर हमसे उल्टा लेना है, तो बेसिकली हमें अपने जीडीपी में, यहाँ पर जीडीपी में हमें माइनस करने की नीड है और यहाँ पे हमें जीडीपी के अंदर प्लस करने की नीड है। यहाँ तो बड़ा डायरेक्ट है, फ्रॉम वाले केसेस में जीडीपी पॉजिटिव आ गया, मतलब कि हमारे पास में फ्रॉम में ये पैसा हमारे पास में जीडीपी में ऐड होगा, और <coughs> नेगेटिव आया तो मतलब कि हम जीडीपी में माइनस कर देंगे, नेगेटिव फ्रॉम जो हमें आना है वो नेगेटिव है। क्लियर है बच्चे, कोई डाउट बच्चे? तो आज आपको एक बात और समझ में आ गई, क्या समझ में आ गई आपको, एनएफआई का रोल क्या होता है। तो कुल मिलाकर के मैं एक बात लिख रहा हूं, समझिएगा। जीडीपी में अगर आपने NFIA net factor income from abroad add कर दिया, मतलब करेक्शन कर दी, तो वो अब आपका रेजिडेंशियल की इनकम बन जाएगी, वो नेशनल इनकम बन जाएगी, जीएनपी कहते हैं इसको। तो अब आपको बेसिकली डिफरेंस समझ में आ गया कि क्या डिफरेंस है जीडीपी और आपका नेशनल इनकम में। इसको अभी नेशनल इनकम किसे कहते हैं मैं बताऊंगा, बट ये नेशनल वर्ड आ गया यहाँ पर, N stand for national. Clear है बच्चे, समझ में आया आपको, कोई डा-, कोई डाउट? तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई हैं। बाकी नेक्स्ट क्लासेस में हम आगे चीज़ों को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है बच्चे, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस में। Thank you ji, thank you so much. आपका सिलेबस जो है पेपर से 10 दिन पहले हो जाएगा, ठीक है बच्चे, वो चिंता मुझे करनी है, आपको नहीं करनी है। और पूरा 100% कंप्लीट सिलेबस होगा। दो रास्ते आपके पास में, या तो आप मुझसे पढ़ लो या तो मुझको पढ़ा लो। और जिसको ज़्यादा फास्ट करना है तो मैं पुराना सारा का सारा लेक्चर डाल देता हूँ, प्रीवियस क्लासेस का सारा लेक्चर मैं डाल देता हूँ, आपको अपनी स्पीड के हिसाब से आप एक दिन में कर लो मेरी तरफ से, तो उससे कोई इशू नहीं है, ठीक है।